हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बची हुई मूलियों से, यानी वेस्टेज muli से बहुत ही चटपटा नाश्ता। ये नाश्ता एक बार बना लेंगे तो पूरी सर्दी इस नाश्ते को हफ्ते में चार दिन तो ज़रूर बनाएंगे, क्योंकि ऊपर से ये बहुत ही क्रिस्पी बनता है। आप आवाज़ सुन सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए इस क्रिस्पी चटपटे नाश्ते को बनाते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ muli ले ली है। फ्रेंड्स, ये बहुत ताज़ा muli नहीं है, एक दो दिन की ये रखी हुई muli थी, जिसे मैंने सोचा कुछ अच्छी सी रेसिपी बना लेते हैं जिससे muli को सब कोई आराम से खा लेगा। तो ये muli वज़न से आधा किलो है, इसका ऊपर का छिलका हम निकाल देंगे। तो ऐसे छीलते हुए पूरी muli को हमने साफ़ कर लिया है और इसे पानी से अच्छे से वॉश कर लेना है। दोनों साइड की जो डंठल होती है उसको भी काट के निकाल देना है। अब हम लेंगे दूसरा प्लेट और फ्रेंड्स यहाँ हम इसे कद्दूकस करेंगे। तो ये एक छोटे साइज का है और एक इसे बड़े साइज का है। तो हम छोटे वाले साइज से इसको कद्दूकस कर लेंगे, जो छोटी वाली जाली है। तो सारी muli को हमने कद्दूकस कर लिया है, आप देख पा रहे हैं। तो अब हम यहाँ इसके पानी को बिल्कुल नहीं निचोड़ के निकालेंगे। अब चलते हैं गैस की तरफ और इसे फटाफट बना लेते हैं। तो गैस पे हमने पैन चढ़ा दिया है और इसमें डाल देंगे एक चम्मच के करीब तेल। आप यहाँ सरसों का तेल भी यूज कर सकते हैं, मैंने रिफाइंड तेल लिया है। और इसमें 10 से 12 लहसुन की कलियाँ डाल देंगे। इसको थोड़ा सा हम भून लेंगे, ये देखिए। और अब हम डाल देंगे सूखी लाल मिर्च। तो यहाँ हमने छोटे साइज़ का सूखी लाल मिर्च लिया है, ये भी करीब हमने छः सात लिया है। इसको भी इसी के साथ भून लेंगे। भूनने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आ जाता है। तो बिल्कुल ये तीखी वाली हमने लाल मिर्च लिया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। इससे जो हम इसकी रेसिपी बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट और चटपटी बनेगी। तो इसे अब हम साइड में रखते हैं, यानी एक प्लेट में रखेंगे और ठंडा होने देते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच साबुत जीरा डाल देंगे। और यहाँ हमने एक ख़ास मसाला लिया है जिसको दरदरा कूट लिया है। तो ये सूखी लाल मिर्च है और साबुत धनिया है। इसमें हमने साबुत जीरा भी लिया है और सौंफ भी लिया है, जिसको दरदरा कूट लिया है। फ्रेंड्स, मैंने बहुत सारा इस मसाले को बना के एक डब्बे में रख लिया है। तो यहाँ मैंने इसको टोटल एक चम्मच लिया था। अब हम डाल देंगे अदरक लहसुन को दरदरा कूट के और इसी के साथ इसको भी भून लेंगे। इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो सारे मसालों को जब हम अच्छे से भून लेंगे तब हम डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो हमने तीन हरी मिर्च को काट लिया है। आप जैसा तीखा खाते हो उस हिसाब से मिर्च की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब डाल देंगे इसमें muli जो हमने कद्दूकस करके लिया है। इसको भी डाल के थोड़ा सा इसको भूनेंगे। थोड़ा सा मतलब इसको बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है।
बस इसको मिक्स कर लेना है इन मसालों के साथ। तो देख सकते हैं बहुत अच्छे से मूली मसाला एक साथ मिक्स हो गया है। तो अब हम डाल देंगे, यहाँ हमने टू थर्ड कप ये चावल का आटा ले लिया है। तो इसको दो बार में डालेंगे। तो आधा कप अभी डाल देते हैं, फिर इसको पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होगा फ्रेंड्स की जो मूली में पानी होगा, चावल अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगा और चावल मूली एक साथ बहुत अच्छे से सेट हो जाएँगे। तो आप देख सकते हैं कि इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब जो बचा हुआ चावल है उसको भी इसी के साथ मिक्स करेंगे। तो ये जो बचा हुआ चावल है अब डाल देंगे, पूरा एक ही बार अब डाल देना है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ हमने अभी नमक नहीं ऐड किया है, तो पहले अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए बहुत आराम से इसको स्पैचुला से घुमाते हुए मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा नीचे पकड़ेगा कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इसको मिक्स कर लेना है। और अब डाल देंगे स्वादानुसार नमक और बारीक कटी हुई एक मुट्ठी हरी धनिया की पत्ती हमने ले लिया है, इसको भी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए थोड़ी देर हम इसको पका लेंगे। इससे हमारा चावल का जो आटा है इसके साथ बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। और यहाँ आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छे से मूली के पानी के साथ चावल सेट हो गया है। और अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। और अब हम ले लेंगे छोटा वाला जार, इसमें लाल मिर्च और लहसुन को हमने भून के रखा था, इसको डाल देंगे। दो चम्मच पानी डाल देंगे, स्वादानुसार नमक डाल देंगे और इसको बारीक पीस के इसकी चटनी बना लेते हैं। तो अब हमने ले लिया है एक अलग से थाली और ये जो मिक्स है इसमें डाल देंगे और इसको हम ठंडा कर लिए हैं। अब हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसको थोड़ा-थोड़ा मतलब इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ लेनी है और हाथों पे इसको रख के गोल शेप दे देंगे। फ्रेंड्स यहाँ मैं बता देती हूँ कि आपको जैसी इच्छा हो, जिस तरीके का इसको शेप देना चाहते हो, जैसा आपको पसंद हो उस तरीके का शेप इसको दे सकते हैं। तो मैंने एक सिलेंडर शेप में बना लिया था और यहाँ ऐसे आप करके थोड़ा सा एक साइड गोल कर दीजिए और एक साइड ऐसे लंबे में कर लीजिए। इस तरीके से भी इसका शेप बना सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि इसको किस शेप में बनाना चाहते हैं। तो मैं इसको कुछ अलग शेप में बनाऊंगी। तो हाथों पे इसको फिर से गोल कर लेंगे और इसको बीच में कटोरी नुमा ऐसे बना लेंगे। ये देखिए कटोरी जैसे बना के हम क्या करेंगे, एक साइड थोड़ा सा हम दो हिस्से को पकड़ के एक पास चिपका देंगे। ये देखिए ये बिल्कुल एकदम दिया के जैसे हो गया। तो आपको जैसा पसंद हो उस वैसा शेप इसको दे सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने इसका शेप बना के तैयार कर लिया है। तो सारे नाश्ते को हमने इसी शेप में बना लिया है।
लग रहा ना बहुत ही सुंदर। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा ली पहले ही और इसमें तेल डाल दिया है जो मीडियम हॉट गरम है, बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है। तो आप देख सकते हैं इसमें बुलबुले जो है बहुत कम उठ रहे हैं। सेम इतना ही गरम करना है तेल को और इसमें एक एक नाश्ते को डालेंगे, जितना एक बार में आ जाएगा उतना ही डालेंगे और तुरंत इसको घुमाना नहीं है, यानी स्पैचुला नहीं चलाना है, नहीं तो ये टूट जाएगा। जब ये थोड़ा सा सेट हो जाएगा तब हम इसको आराम से पलट देंगे। तो अलटते पलटते हुए इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है फ्रेंड्स। ये नाश्ता ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी बनता है और बहुत ही लाजवाब लगता है खाने में, बहुत ही चटकदार होता है। तो आप देख सकते हैं कि इसका कलर बहुत अच्छे से अब चेंज हो रहा है धीरे धीरे। तो हमने इतना डार्क होने तक इसको फ्राई कर लेना है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और थोड़ा सा स्पैचुला को टेढ़ा करके तेल को अच्छे से ड्रेन आउट कर लेंगे और इसी प्रोसेस से सारे नाश्ते को हम फ्राई कर लेंगे। और अब चलते हैं सर्व करने के प्रोसेस में। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही tasty, बहुत ही चटपटा ये नाश्ता बनके तैयार हो गया है। नाश्ते में इसे आप ऐसे ही चाय के साथ खा सकते हैं या जो हमने ये तीखी वाली चटनी बनाई है उसके साथ खा सकते हैं। बच्चे को टोमेटो सॉस के साथ दे सकते हैं, बहुत आराम से ये बच्चे खाएंगे। खाने में बहुत ही tasty लगता है और बहुत ही क्रंची बनता है, ऊपर से अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। आप देख पा रहे हैं बहुत ही tasty लगता है फ्रेंड्स। जितनी भी इसकी तारीफ़ करूं बहुत कम है। जो muli आपके घर में ऐसी पड़ी हो, ख़राब हो रही हो, उसे इस तरह के रेसिपी बना के आप बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं। पूरे घर के लोग इसे मांग मांग के खाएंगे, बहुत ही चटपटी बनती है। तो फ्रेंड्स, नाश्ते की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर जो आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री हरि।